हर चौक, हर चौराहे, हर गांव में खुलेआम दारू बिक रहा है। मैं समझता हूं बिहार सरकार की नाकामी है। बिहार सरकार को तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए। कानून व्यवस्था सही नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर सही नहीं है, दादागिरी चल रही है पूरे बिहार के अंदर। अरे नीतीश कुमार के बस का कुछ नहीं। भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन के पास बातों के अलावा जमीन पे काम कुछ नहीं है। ये भाषण के धनी है और काम के धनी नहीं है। ये मेरे हिसाब से दारू को पुनः लागू करना चाहिए और सख्त कानून बनाना चाहिए कि दारू पी के नौटंकी करते हुए कोई रोड पे पकड़ा जाए तो उसको दस साल की सजा होनी चाहिए। देखो, पीने वाला आदमी पिएगा, अपने घर में मस्त रहेगा। इंग्लिश की एक नंबर दारू मिलेगी उसको तो वो दो नंबर का दारू नहीं खरीदेगा, उससे उसकी मौत नहीं होगी। कानून टाइट होना चाहिए, दारूबंदी समाप्त कर देनी चाहिए। शराबबंदी की जहां तक बात है तो जो भी काम बिहार सरकार अभी तक कर रही है वो सिर्फ कागजों के ऊपर ठीक है, मीडिया में ठीक है, बाकी वर्तमान यदि धरती की बात की जाए तो वहां पे कहीं कुछ लागू नहीं होता है। जैसे जब से बिहार में दारूबंदी हुई है, हम लोगों ने बहुत स्वागत किया था, नीतीश कुमार जी का बहुत बढ़िया कदम है, लेकिन दारू बंदी कहां है? जब थाना पे थानेदार ही दारू पी के शाम को टुल रहता है तो समझ सकते हैं कि स्थिति क्या होगी। एक दो थाने नहीं, सैकड़ों थाने का मैं उदाहरण दे दूंगा। कहें तो मैं उनको पकड़ के दिखा देता हूं बिहार सरकार को, दारू पीने वालों को, थाने के व्यक्तियों को। तो किसकी समीक्षा कराएंगे? हर गांव में, हर चौक पे, हर नुक्कड़ पे दारू खुले आम बिक रही है, खास तौर से ये देसी नकली दारू। और इतना ज्यादा ये पंचायती चुनाव में इस दारू का प्रयोग हो रहा है और प्रशासन को सब पता है, प्रशासन के नाक के नीचे सब काम हो रहा है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है। इसलिए नहीं कार्रवाई कर रहा है कि उनके पास मंथली जाती है, हफ्ता जाता है, और उसकी हिस्सेदारी बिहार सरकार के नेताओं के पास जाती है, बिहार सरकार के पास जाती है। तो बिहार सरकार किसके ऊपर कार्रवाई करने की बात कर रही है? मैं कहता हूं दारूबंदी को खत्म करे। बिहार में फिर से दारू कानूनी तरीके से बिकता था, वो सही था, कम से कम ये मरने वाली स्थिति नहीं थी। ये हो गई ब्लैक मार्केटिंग दारूबंदी करने से। चार सौ की बोतल सीधे बारह सौ में बिक रही है, खुलेआम बिक रहा है।
आप एक कॉल करेंगे, आपके घर पे दारू पहुंच जाएगा। इतनी फैसिलिटी बढ़ गई है दारूबंदी की। और बहुत ही शर्मनाक घटना हुई है, जिनके भी परिवार में ये घटना घटी है, इसका बहुत ज्यादा दुख है। और ये इसकी जिम्मेदारी मैं समझता हूं बिहार सरकार को अपनी नाकामी के ऊपर इनको लेनी चाहिए कि ये इनकी नाकामी है। दारूबंदी ऐसी नाम की कोई चीज नहीं है बिहार के अंदर, ये सब फालतू की बातें हैं। मैं समझता हूं बिहार सरकार की नाकामी है, बिहार सरकार को तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए, अपने पद से दे देना चाहिए, क्योंकि ये दारूबंदी लागू करने में सख्ती से कामयाब नहीं हुए, कानून व्यवस्था सही नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर सही नहीं है, दादागिरी चल रही है पूरे बिहार के अंदर।
नीतीश कुमार ने कहा है कि छठ के बाद इसे और सख्ती से लागू।
अरे नीतीश कुमार के बस का कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन के पास बातों के अलावा जमीन पे काम कुछ नहीं है। ये भाषण के धनी है और काम के धनी नहीं है। ये
आपके हिसाब से क्या योजना होनी चाहिए?
मेरे हिसाब से दारू को पुनः लागू करना चाहिए और सख्त कानून बनाना चाहिए कि दारू पी के नौटंकी करते हुए कोई रोड पे पकड़ा जाए तो उसको 10 साल की सजा होनी चाहिए। देखो, पीने वाला आदमी पिएगा, अपने घर में मस्त रहेगा, इंग्लिश की एक नंबर दारू मिलेगी उसको तो वो दो नंबर का दारू नहीं खरीदेगा, उससे उसकी मौत नहीं होएगी। कानून टाइट होना चाहिए, दारूबंदी समाप्त कर देनी चाहिए और उसे लागू करना चाहिए। कम से कम बिहार सरकार के कोष में तो पैसा जाएगा। ये अभी किसके कोष में जा रहा है? दारू माफियाओं के, उन्हीं के कोष में जा रहा है, थाना में पैसा जा रहा है। भ्रष्टाचार इससे बढ़ रहा है, भ्रष्टाचार खत्म नहीं हो रहा है।
लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए MUZ NEWS और ताज़ा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।